हाय फ्रेंड्स, Mahi ki kitchen में आपका welcome है। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ ताज़ा हरी मटर की पूड़ियाँ। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम है, इस मौसम में हरी मटर बाज़ार में बहुत अच्छी आ रही है। अगर फ्रेंड Mahi ki kitchen की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमारी पूरियाँ देखने में कितनी यमी और फूली फूली बनी है, खाने में इतनी ही टेस्टी है। फ्रेंड्स, मटर की, चलो अब हम मटर की पूरी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मटर की पूड़ी बनाने के लिए मैंने एक कप मटर को बॉईल कर लिया था और उसको ठंडा कर लिया है। यहाँ पर फ्रेंड मैंने हरी मिर्च, अदरक और लहसुन लिया है और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है। इन सबको हम मिक्सी में ग्राइंड करके फाइन पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। फ्रेंड, इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी बीच में डालकर मिक्सर को पल्स में चलाते जाएंगे और एक फाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी हरी मटर का पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। यहाँ पर फ्रेंड मैंने 300 ग्राम गेहूं का आटा लिया है और यहाँ थोड़ी सी मैंने आधा टीस्पून अजवाइन को क्रश करके डाल दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। इन सबको एक साथ मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड यहाँ पर मैंने 2 से 3 टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाला है। फ्रेंड, रिफाइंड ऑयल डालने से हमारी पूड़ियाँ बहुत ही नरम और मुलायम बनकर रेडी होती हैं। अब फ्रेंड हम इसमें मिक्सी में जो हमने हरी मट-, हरी मटर का पेस्ट रेडी किया था वो सारे पेस्ट को इस आटा में डाल देंगे और आटा को, आटा में थोड़, में थोड़ा थोड़ा सा पानी लगाकर इसे आटा को गूंथ लेंगे। फ्रेंड, इसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती हमें। लगभग इसमें आधा कप, मैंने इसमें आधा कप पानी का यूज किया है। फ्रेंड, ये हरी मटर की पूड़ियाँ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। आप भी इसे, इन पूड़ियों को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने प्यारे प्यारे से कमेंट मेरे साथ शेयर कीजिए। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा आटा गूँथ कर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम आटा में से थोड़ी सी लोई, थोड़ी सी लोई लेंगे और इसको 4 से 6 पार्टों में डिवाइड कर लेंगे।
फ्रेंड, मैंने लोइयाँ तोड़ ली हैं। अब एक लोई को उठाकर गोल गोल बना के पेड़ा का आकार दे देंगे। फ्रेंड्स, हमारी सारी लोइयाँ बनकर रेडी हुई, रेडी हो गई हैं। अब हम पूड़ियों को एक एक करके बेल लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी पूड़ियाँ बेल करके रेडी हो गई हैं। यहाँ पर फ्रेंड, मैंने कढ़ाई पर पहले ही ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। फ्रेंड, यहाँ पर मैंने मस्टर्ड यानी राई के तेल का यूज़ किया है। आप इसकी जगह रिफाइंड तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। बट बट फ्रेंड, सरसों का तेल हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इस तरह हम अपनी कढ़ाई में पूड़ियों को तल लेंगे। हमारी पूड़ियाँ तल गई हैं, अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह फ्रेंड हम अपनी सा, सारी पूड़ियों को एक एक करके तल लेंगे। फ्रेंड, ये हरी मटी, हरी मटर की पूड़ियाँ सर्दियों में बहुत ही अच्छी और टेस्टी लगती हैं। आप भी इन्हें बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए friends. Thank you for watching.